युवा कबड्डी सीरीज मैच नंबर इकसठ खेला जाएगा चोला वीरांस वर्सेस अरावली एरोज के बीच में। दोनों टीम्स की पूरी जानकारी आपको मिलेगी, एक एक प्लेयर के बारे में बात करेंगे, कौन सी टीम का कौन सा प्लेयर कितना अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूं। बस वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा। साथ ही साथ भाई अगर आप लोग वीडियो को एक लाइक कर दोगे तो काम करने का जो मज़ा है वो दोगुना हो जाएगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। एक सेकेंड का भी टाइम लगेगा भाई, सिर्फ एक सेकेंड का, फटाफट से लाइक कर दीजिए। और साथ ही साथ भाई चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन भी आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। अब दोनों टीम्स की बात करें उससे पहले भाई पॉइंट्स टेबल की बात कर लेते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे अरावली एरोज को कहाँ गए भाई, नंबर तीन की पोजीशन पर है। दस मैच में से सात जीते, दो हारे, एक टाई रहा है, बत्तीस का स्कोर डिफरेंस लेकर नंबर तीन की पोजीशन पर बने हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा चोला वीरांस, इन्होंने भी भाई दस ही मैच खेले, पांच मैच जीते, पांच हारे, तेईस का स्कोर डिफरेंस लेकर नंबर पांच पर बने हुए और दोनों ही टीम नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई कर चुकी है। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर इस मैच की, उससे पहले जो कल के मैचेस थे उनके रिजल्ट आप लोग देखिए। जबरदस्त परफॉर्मेंस आपके भाई ने वहां पर आप लोगों को दिलवाई थी। One of the biggest clean sweep day था हमारे लिए। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर इस मैच की टीम की, तो चलिए भाई आपके लिए यहाँ से मैं टीम बना के दिखाऊं उससे पहले दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन डिस्कस करते हैं। तो ठीक है, चोला वीरान से स्टार्ट करते हैं। गौतम मुर्गुन की बात करेंगे, डिसेंट प्लेयर है। लास्ट मैच में पेरियार पैंथर्स के अगेंस्ट में सिर्फ एक टैकल निकाल पाए थे, ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाए थे। एस अंजुपल्ली की बात करें तो इन्होंने भी भाई यहाँ पर लास्ट मैच में ज़्यादा कुछ खास नहीं किया, एक टैकल ही निकाला था। इसके अलावा भाई यहाँ पर बाला भारती की बात करें, इन्होंने लास्ट मैच में भाई दो टैकल निकाले थे और ये भाई लगातार अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। तो बाला भारती आपके लिए नो डाउट एक अच्छी पिक रहने ही वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की, आर पेरुमल आपको दिखेंगे, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हर एक मैच में अच्छा कर रहे हैं। लास्ट मैच में भी टैकल निकाला, उससे पहले भाई अच्छा खासा परफॉर्मेंस इनका आता रहा है। तो अगर आप चाहो तो एज ए सेफ पिक इन्हें ट्राई कर सकते हो, बट अगर आप इग्नोर करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। भाई वी बाबू की बात करेंगे, ये लास्ट मैच में आप देखें मात्र छः परसेंट सिलेक्शन था और तीन टच पॉइंट इन्होंने निकाले थे। उससे पहले वाले मैच में आठ परसेंट सिलेक्शन था, वहां पर भी तीन टच पॉइंट इन्होंने निकाले थे। बाकी और मैच इन्होंने खेले नहीं। तो ऐसे प्लेयर्स को है ना आप ग्रैंड लीग में जरूर से बैक कीजिएगा। ग्रैंड लीग में ऐसे प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और मैं ये बोलूँगा इस मैच में भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें आई वीरा पांड्यन की, लास्ट मैच में भाई जैकपॉट परफॉर्मेंस इनकी तरफ से, इनकी टीम के परफॉर्मेंस के हिसाब से रही थी। छः टच पॉइंट भाई इन्होंने लास्ट मैच में निकाले थे और देखिए लगातार ही ये भी चल रहे हैं, ठीक है। तो ज़रूर से आप इन्हें अपनी टीम में बैक कर सकते हो। वही अगर बात करें देवी रंगम की, तो बहुत से लोग इन्हें लेकर आए थे लेकिन अपन ने ड्रॉप किया और इस चीज़ का हमें फ़ायदा भी मिला। इसके अगर हम टीम में रखते तो भाई मे भी हमारा लॉस होता, बट हमने टीम में नहीं रखा, इसीलिए भाई हमने वन साइडेड विनिंग भी यहाँ पर की हुई है।
अब अगर बात करें भाई सामने वाली टीम की, जो कि एज कंपेयर टू चोला वीरांस थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है, ठीक है, अरावली एरोज। इनकी तरफ से भाई डिफेंस में आपको दिखेंगे Anuj Saini, one of the मतलब इस सीजन का टॉप डिफेंडर, ठीक है, इस सीजन का one of the top defender में इसका नाम आता है। यहाँ पर अगर आप देखो तो लास्ट मैच सिंध सोनिक्स के अगेंस्ट में था, तीन टच पॉइंट और दो टैकल, ठीक है। रेडिंग में भी काम कर रहा है, लास्ट मैच में एक टैकल, सेकंड लास्ट मैच में एक टैकल, उससे पहले भाई फिर से एक बोनस पॉइंट और तीन टैकल, उससे पहले जो मैचेस में परफॉर्मेंस आई है ना वहाँ पर आप देखिए ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। यहाँ पर आई फाइव लगाया बट एक टैकल भी निकाला, तो आपके लिए अनुज सैनी तो मस्ट पिक रहेगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें तो जसवीर सिंह, इन्होंने भी लास्ट मैच में चार टैकल निकाले थे, बहुत ही अच्छा काम किया था। इसके अलावा आर पंचम सिंह की बात करें, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। लास्ट मैच में इन्होंने दो टैकल निकाले थे, उससे पहले अगर आप देखोगे तो जब अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे थे ना तब तो कंटिन्यू कर रहे थे, यहाँ पर पांच टैकल निकाले थे। उससे पहले आप देखो तो यहाँ पर भाई तीन टैकल थे, उससे पहले आप देखो तो यहाँ पर भाई आपको टैकल अच्छे खासे देखने को मिलेंगे, चार टैकल इन्होंने यहाँ पर निकाले हुए हैं, ठीक है। तो जरूर से आप अगर चाहो तो इन्हें बैक कर सकते हो। बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन की, तो यहाँ पर देखिए चेतन कुमार चौधरी लास्ट मैच में भाई ज़्यादा कुछ खास तो नहीं कर पाए, बट आज डिसेंट प्लेयर थे, डिसेंट परफॉर्मेंस इन्होंने जरूर दे दी थी, ठीक है। और आपके लिए सीबीसी के एक तगड़े ऑप्शन ये रहेंगे। वही अगर आप देखोगे लास्ट मैच में तो गंगाराम, ये भाई एक मैच में चल रहा है और एक मैच में फ्लॉप हो रहा है, इसी हिसाब से भाई इसका ये मैच चलने वाला होना चाहिए, क्योंकि देखिए एक मैच में चला, उसके बाद भाई फ्लॉप हुआ, फिर चला, फिर फ्लॉप हुआ, ठीक है। तो अब इस मैच में भाई चलना चाहिए इस हिसाब से, बट भाई ये मैं ऐसी तुक्के वाली बातें कर रहा हूँ। प्लेयर काफ़ी अच्छा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, जरूर से बैक कीजिएगा। लास्ट मैच में भी आई फाई, सेकंड लास्ट मैच में भी आई फाई है, तो जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में बैक कर सकते हो। वही अगर आप देखोगे रेडिंग सेक्शन में तो अनुज यादव आपको रेडिंग सेक्शन में दिख जाएंगे, ठीक है। अनुज सैनी आपको डिफेंस में दिखेंगे, अनुज से यादव आपको रेडिंग में दिखेंगे, जो कि अच्छा कर रहे हैं। वाई चौधरी की बात करेंगे, लास्ट मैच में भाई इन्होंने सिंध सोनिक्स के सामने छह टच पॉइंट निकाले थे, तो जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में बैक कर सकते हो। विष्णु कुमार शर्मा सब्सटीट्यूट के तौर पर खेल रहे हैं और भाई यहाँ पर लास्ट मैच में सब्सटीट्यूशन से आकर ही इन्होंने आठ टच पॉइंट निकाल दिए थे। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर भाई टीम की, तो चलिए आपको टीम बना के दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने आपको स्टार्टिंग सेवन दिखाई थी, उससे पहले भाई यहाँ पर मैंने आपको पॉइंट्स टेबल दिखाई थी। तो यहाँ पर आप देखिए चोला वीरांस और अरावली एरोज दो स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन दोनों में से कौन स्ट्रॉन्ग है वो भाई क्लियर सी बात है, अरावली एरोज आपको दिखेगी। तो या तो भाई आप इनके फेवर में चार तीन का रेशो रख सकते हो या फिर रख सकते हो भाई पाँच दो का। तो चलिए अब टीम बनाते हैं, ठीक है। यहाँ से अनुज सैनी, जसवीर सिंह, आर पंचम को मैं नहीं रख रहा हूँ, यहाँ से गौतम मुर्गुन, ये तीन प्लेयर को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। बाकी अगर आप चाहो तो बाला भारती को भी अपनी टीम में रख सकते हो, ठीक है, बट अभी के लिए मैं नहीं रख रहा हूँ। बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन की, चेतन कुमार चौधरी हमारी टीम में रहेंगे।
इसके अलावा यहाँ पर भाई गंगाराम को मैं टीम में रखूंगा। एक मिनट भाई, हाँ यहाँ से गंगाराम को टीम में रखूंगा। रेडिंग सेक्शन की बात करेंगे, यहाँ पर अगर आपको सेफ जाना है तो भाई चौधरी के साथ जाइएगा, बट अभी के लिए मैं अनुज यादव को अपनी टीम में रख रहा हूँ। वहीं अगर आप देखो तो आई वीरा पांड्यन को मैं अपनी टीम में रखूंगा। हाँ अगर आप चाहो तो आप एक डिफेंडर रख सकते हो यहाँ पर भाई बाला भारती को, बट अभी के लिए मैं यहाँ से अपनी टीम में वीरा पांड्यन को रखने वाला हूँ, ठीक है। सीवीसी की बात करेंगे, कैप्टनसी देखिए बहुत सारे लोग इन दोनों को ही देखकर आएंगे, बट अभी के लिए मैं आपको बता दूं मेरे जो कैप्टन रहेंगे वो यहाँ से रहेंगे गंगाराम, और वीसी जो रहेंगे वो रहेंगे भाई जसवीर सिंह। टीम के अगर प्रीव्यू की बात करें तो वो आपकी स्क्रीन पर है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट भाई फाइनल टीम है, कोई भी अगर चेंजमेंट होता है, कुछ भी अगर अपडेट आती है, डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन है भाई टेलीग्राम चैनल पर जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई हो ना तो कम से कम जाते जाते एक लाइक कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए भाई जय हिंद, वंदे मातरम।